Hello guys, स्वागत है आपका हमारे एक नई वीडियो में। एंड इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आप टेनिस क्रिकेट में ऑफ साइड पर कैसे खेल सकते हैं। ये बहुत सारे आप में से लोगों ने कमेंट किया कि भाई हमें टेनिस बॉल में बताइए कि हम ऑफ साइड पर कैसे खेलें। तो जब भी बात आती है टेनिस बॉल में ऑफ साइड पर खेलने में, तो कुछ चीज़ें काम करती हैं जो बहुत बड़े फैक्टर हैं, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले आपका बैटिंग स्टांस। अब में से बहुत सारे लोग करते हैं क्या, बैटिंग स्टांस थोड़ा अक्रॉस लेते हैं, और जब बैटिंग स्टांस आप थोड़ा अक्रॉस लेंगे तो क्या होगी, आपकी बैट स्विंग है ना वो लेग साइड की तरफ बढ़ेगी, या तो स्ट्रेट की तरफ बढ़ेगी, या सीधा मिडिल जो आप सामने शॉट मार सके उसमें बढ़ेंगी। लेकिन आप यहाँ से कभी कभी ऐसे ऑफ साइड पे नहीं मार सकेंगे, क्योंकि आपने अपना जो ये वाला एरिया है वो ब्लॉक कर रखा है, क्योंकि आपका स्टांस है जो थोड़ा वाइड है और अक्रॉस है, इस वजह से आपकी लेग साइड ज़्यादा चलेगी कंपेयर करें अगर हम ऑफ साइड की। तो आप ऑफ साइड पे कैसे मार सकते हैं? तो ऑफ साइड के लिए मारने के लिए आपको सिंपल से अपना बैटिंग स्टांस कुछ इस तरीके से सीधा करना होगा। बैटिंग स्टांस जब आप सीधा करेंगे आपका शोल्डर बिल्कुल साइडवेज आएगा, और जब शोल्डर साइडवेज आएगा तो आप बेहतर तरीके से ऑफ साइड पे खेल सकते हैं, क्योंकि आप बॉल को पहले जज करेंगे। पहले जज करने से मदद ये मिलेगी कि आप ऑफ साइड पे जब भी बॉल मारेंगे तो आप यहाँ से बेहतर तरीके से शॉट मार सकते हैं। तो शोल्डर का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है और स्टांस आपको बिल्कुल सीधा करना है, तब जाके आप ऑफ स्टंप पे बेहतर तरीके से खेल सकते हैं। एंड गाइस जो थर्ड चीज़ आती है वो है आपकी बैक लिफ्ट। बैक लिफ्ट में यहाँ पे करना क्या होता है कि जो बैक लिफ्ट है आपकी, बहुत बार क्या करते हो ऑफ स्टंप में जब आप मारने जाते हैं तो बैक लिफ्ट यहाँ पे वाइड रहती है। अब जब वो वाइड रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है आपका लेग साइड चलेगा सिर्फ। बैक लिफ्ट आपको बाहर नहीं रखनी है, जब भी आपको ऑफ साइड पे मारनी तो बैक लिफ्ट आपकी यहाँ पे होनी चाहिए कीपर और फर्स्ट स्लिप के बीच में। जब फर्स्ट स्लिप और कीपर के बीच में बैक लिफ्ट रहेगी यहाँ पे तो ऑब्वियस सी बात है आपको ऑफ स्टंप चलेगा, आप पैर निकालेंगे, आप बेहतर तरीके से कवर से खेल सकते हैं। यहीं से आप थोड़ा ईजी से खेल सकते हैं क्योंकि आपकी बैक लिफ्ट यहाँ पे है। और जब आप बैक लिफ्ट बिल्कुल बाहर चली जाएगी तो आप यहाँ पे यहाँ से अंदर लाने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। बैक लिफ्ट एक बार मैं बताता हूँ, यहाँ पे खड़ा हूँ और बैक लिफ्ट अभी बाहर है कुछ इस तरीके से, तो ऑफ स्टंप पे मारने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी क्योंकि जो आपकी बैट स्विंग है वो बाहर की तरफ है कुछ इस तरीके से और यहाँ पे लेग साइड पे है। तो बैकलिप आपको हमेशा कीपर और फर्स्ट स्लिप के बीच में रखनी है, तब जाके आप बेहतर तरीके से ऑफ स्टंप पे मार सकते हैं। एंड गाइस जो थर्ड चीज़ आती है ऑफ स्टंप पे आप कैसे मारें बॉल को, तो करना क्या, वो आपकी ग्रिप बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। आप में से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको टाइट से पकड़ लेते हैं। जब आप ऐसे नीचे जो बॉटम हैंड ऐसे टाइट पकड़ लेंगे तो आप ऑफ स्टंप पे नहीं मार पाएंगे क्योंकि आपका हाथ नहीं चलेगा सही तरीके से, ये टाइट पकड़ रखा है आपने। तो जब भी बात आती है ऑफ स्टंप पे मारने की तो आपको इसे सिर्फ बी ग्रिप से पकड़ना है। बी ग्रिप आप कैसे लेते हैं उसके बारे में वीडियो बना चुका हूं कि आप कैसे बी ग्रिप ले सकते हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो इधर आई बटन में मैं लिंक करूंगा, उस पर क्लिक करके आप सीधा देख सकते हैं कि आप कैसे बैट को बी ग्रिप से में पकड़ सकते हैं। तो नीचे वाला हैंड आपको सिर्फ दो फिंगर से पकड़ना है जिससे आप बी ग्रिप में आ जाएंगे। और जब बी ग्रिप में आएंगे तो आपकी ये रिस्ट है, आप देख सकते हैं फिंगर से पकड़ा तो पूरा रिस्ट चलेगा। आप यहाँ से भी शॉट मार सकते हैं, कवर्स पे भी मार सकते हैं, थोड़ा उठा के भी मार सकते हैं, क्योंकि आपने जो नीचे वाला हैंड है वो सिर्फ बी फिंगर से पकड़ रखा है। तो ये मदद मिलती है बहुत ज़्यादा ऑफ स्टंप पे खेलने में। तो जो ग्रिप है आपकी वो बी रहेगी। और जो फोर्थ और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि आप जब बिल्कुल ही बॉल ऑफ स्टंप पे नहीं दे रहा हो बॉल मारने के लिए, तो आप कर क्या सकते हैं, आप अपने स्टांस में थोड़ा आप रूम क्रिएट कर सकते हैं, थोड़ा पीछे हटके रूम मिल जाएगा, तब आप ऑफ स्टंप पे कोई भी शॉट मार सकते हैं। अगर बॉल ऊपर है तो आप सीधा लॉफ्टेड कर सकते हैं, और अगर शॉर्ट बॉल है तो आप यहाँ पे पंच कर सकते हैं या ऊपर से खेल सकते हैं पॉइंट के ऊपर से। तो ये चार चीज़ें मैंने बताई जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है टेनिस क्रिकेट में कि आप कैसे ऑफ स्टंप पे खेल सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। मैं मिलता हूँ एक और फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए खेलो इंडिया, बढ़ो इंडिया।